सब्सक्राइब होका एंद खाड फोर लेटेस टेकनोलीजी वीडियो और प्रेस्टी बेल आइकन फोर मोर अपडेट्स राम राम भायू मैं ठाकुर प्रकास चोहां स्वागत करता हूं आप सब का आपके अपने चैनल होका एंद खाड पे आज हम बात करेंगे रियालिटी बिहाइंड वाट्स अप हैक के बारे में तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन है उससे दबा के सब्सक्राइब कर ले यह बिल्कुल फ्री है आज अगर आपको WhatsApp किसी का हैक करना हो आपने Google या YouTube पे सर्च किया How to Hack a WhatsApp तो आपको पचासु तरीके मिल जाएंगे WhatsApp हैक करने का तो इन में से तीन बहुत पॉपुलर तरीके है QR कोड के थुरू, वेबसाइट के थुरू और Spy Software के थुरू तो आज हम इन पर बात करेंगे तो QR कोड के थुरू बात करते हैं कैसे किया जाता है तो यह WhatsApp का ही फीचर से WhatsApp वेब करके जब आप अपने PC या फिर मुवाइल ब्राउजर के desktop वर्जन पे सर्च करते हैं web.whatsapp.com तो एक QR कोड खुल के आता है जिसे आप अपने WhatsApp की सेटिंग में जाके WhatsApp वेब में जाके जब स्कैनर खुलेगा उससे स्कैन कर देंगे तो आप अपने फोन का WhatsApp ऐसे PC या उस मुवाइल में ले सकते हैं जिसमें आपने स्कैन किया तो यह कोई hacking नहीं है यह तो WhatsApp का एक फीचर से इसे अगर आपको hacking करके खुश होना है तो आप हो सकते हो आपकी मर्जी है दूसरा तरीका है वेबसाइट के थ्रूँ अगर आप Google पर सर्च करते हो तो आपको बहुत सारे ऐसे वेबसाइट मिल जाएंगे जो आपको कहते हैं कि आप आओ नंबर डालो और हम आपका फोन हैक करके आपकी सामने रख देंगे तो यह बिल्कुल फेक है इस पर कभी ट्रस्ट नहीं करे आप वहां जाएंगे आप अपना नंबर डालेंगे उनका डिजिटल हैकिंग मेकैनिसम ओन हो जाएगा जो बस दिखेगा आपको हैकिंग जैसा वहां कुछ हो नहीं रहा होगा तो उसके आप नंबर डालेंगे फिर हैक करेगा वह हैकिंग मेकैनिसम ओन होगा उसके बाद कहेंगे survey करो add so करो उसके बाद फिर आपको देंगे ठुलो कुछ नहीं होने का है कोई hacking packing नहीं है मैं तो recommend करूंगा ऐसे website पे किसी का number ना डाले जिसका number डाल रहे हो सकता है उसके privacy को नुकसान हो तो तीसरा तरहिका है spy software का तो जी हाँ spy software work करता है लेकिन इसमें भी दो बाते हैं क्योंकि ये आपको google play store पे नहीं मिलेगा क्योंकि ये third party application है और दूसरी बात जो इसका free version आता है उसमें आपको ना whatsapp का ना facebook का किसी भी social site का access नहीं मिलेगा तो इसके लिए आपको उसका pro version खरीदना पड़ेगा जिसके लिए आपको कुछ पैसे देने पड़ेंगे खरीदने के बाद आप किसी victim के phone में इसे install करके sign up करके उसे hide कर सकते हैं उसके बाद आप उस phone का access अपने PC या mobile पर ले सकते हैं लेकिन मैं ये किसी को recommend नहीं करूँगा क्योंकि victim अगर victim को पता लग जाए और वो आपके against complaint फाइल करते तो आपको jail भी जाना पड़ सकता है इस case में और दूसरी बात कि आप जिसके phone में install कर रहे हैं उसके phone का सारा data उस company के server पर चला जाएगा तो हो सकता है कि उसके data का misuse हो इसलिए मैं आपसे बोलूँगा कि आप किसी के भी phone में ये application install ना करे बिल्कुल ना करे और जिनके phone में ये already install हो चुका है वो कैसे पता करे कि उनके phone में spice software इंस्टॉल किया गया तो उसके लिए मैं बता दो इसका कोई तरीका नहीं है पता करने का क्योंकि वो application पूरी तरह से hide होता है सभी company का अलग-अलग code होता है जिसे आप dial pad में type करके उसे देख सकते हैं कि आपके phone में spice software है या नहीं है इसे आपको खुद absorb करना पड़ेगा आपके phone की battery uses बढ़ जाएंगी आपका data use बढ़ जाएगा आपका phone auto restart होने लगेगा तो ये सब observe करके और फिर भी आपको पता नहीं लग रहा है कुछ तो आप अपने phone को reset कर सकते हैं जो भी application उसके अंदर होगा सब खतम हो जाएगा तो ये थी आज की वीडियो उमीद करता हूँ आप मेरे द्वारा दी गई का बटन उसे द्वा कि जाएगा राम राम